हलो एवरिबरन, कैसे आप सब, तो आज मैं आप सब के लिए लाई हूँ बहुती मज़े की रेशिपी, चिकन फ्राई की रेशिपी, जो दिली की फेमस है, और मैं आप सब के लिए लाई हूँ, आप सब को ज़रूर पसंद आएगा, तो मेरी वीडियो को देखिए, और लाइ पर दो चमच अधरक और लेसुन मैंने यहां पर डाल दिया है और आदा छोटा चमच से भी कम नमक लेना है अब ही हम आगे और नमक डालेंगे इसको डालने के बाद अब हम यहां पर डालेंगे एक बड़े नीमू करस तो इसको अच्छे से यहां पर मिक्स कर लेना है कि बीस मिलिट के बाद मैंने इसको ओपेन किया है इस तरीके से खोल लेंगे और खोलने के बाद देखिए अच्छे से जूसी हो गया है और आप यहां पर कुछ मसाले को डालना है इसमें तो कॉन फ्लोर्ट त्री टेबल स्पून और बेशन देट टेबल स्पून धन्या प फूडर वनटी ज्पून चाट मसाला पड़र टू टी ज्पून नमक वनटी स्पून और काला नमक वन थोड़ा सा डाल देंगे इसमें दही टू टेबल स्पून आपको लेना है तो देखिए दही को मैंने पहले आदा गंडा पहले ऐसे कटोरी से दाप के रख दिया था रुमाल में इस तरीके से करके रख देना है आपको भी ताकि इसके सारे पानी जो है वो अच्छे से निकल और जो थोड़े बहुत पानी बचे हैं वो मैं यहाँ पे इसमें से दाप के निकल रही हूँ और यह टू टेबल स्पून दही है इसको मैंने इसमें डाल दिया है क्योंके पानी नहीं डालेंगे नहीं तो पानी बहुत जादा छोड़ देता है तो इसलिए पानी नहीं डा करना है तो मीडियम फिलेम पर करके आप इसको फ्राई कीजिए उसके बाद तुरंथ हाई कर दीजेगा फिर यहां पर देखिए हाई करने के बाद मैंने थोड़ा से इसको ऐसे से घुमा दिया है क्योंकि जो तेल जो है वो थोड़ा उपर में भी गोस्त में अच्छे से लग आज पर पकाने के बाद मैंने इसको पलट दिया है दस मिनट के बाद और देखिए से इसी तरीके से उलट पुलट करके आप इसको तैयार कर सकते हैं तो बहुत ही अच्छे से कलर के साथ यह चिकन मेरी फ्राई हो गई है और बहुत ही टेस्टी बनी यह बहुत जादा जू और लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर से कर दीजेगा चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब किये बिना प्लीज ना जाईएगा तो देखिए कितने अच्छे कलर के साथ मैंने इसको फ्राई किया है बहुत ही अच्छे से यह पक गया है बहुत अच्छे से गल गया है और हिसाब से आप इसको फॉलो करिए और देखिए बहुत ही अच्छे से में रेसिपी तयार होगी है तो इसी तरह की रेसिपी को देखने करें मेरे चैनल को लाइक शियर और सबस्क्राइब जरूर से कर दीजिए अल्ला हफीज